नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कि यदि आप एक NGO चलाते हैं, कोई संगठन है आपका, कोई संस्था अगर आप रन कर रहे हैं, तो कैसे किस तरह का वेबसाइट या एप्लीकेशन बनाकर आप अपने संस्था में नए नए सदस्यों को जोड़कर उनको ID Card देना, उनको Certificate देना, उनको नए नए प्रोग्राम की जानकारी लगातार समय समय पर देते रहना, ये पूरा कॉन्सेप्ट, पूरा प्रैक्टिकल आज हम इस वीडियो में आपसे बात करेंगे। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। देखिए, यदि आप एक संस्था के ओनर हैं तो आप इस तरह का अपना एक प्लेटफॉर्म बना सकते हैं, जिसमें सबसे पहले हमने यहाँ पर कुछ एक टाइमलाइन दिखाई है जिसमें जो भी हमारे लेटेस्ट प्रोग्राम हो रहे हैं उनकी जानकारी हमने यहाँ पर दिखाई है। अब जानकारी में क्या हुआ कि ये एक पर्टिकुलर इवेंट का फोटो है और उसमें हमने कुछ डिटेल लिखा, उस पर कोई भी यूजर आकर अपना कमेंट दे रहे हैं। तो इस तरह की एक पूरी टाइमलाइन हम बना सकते हैं। जो भी हमारे लेटेस्ट प्रोग्राम होते जा रहे हैं या हो चुके हैं उनके फोटो, उनमें कोई भी लिखा हुआ मैटर, उसमें वीडियो की लिंक, ये आप समय समय पर इसमें शेयर करो। इससे क्या होगा कि कोई भी व्यक्ति को थोड़ा सा लगातार जो आपके इवेंट्स हो रहे हैं उनकी जानकारी मिलती रहेगी। दूसरा, इसमें साइड में आप देखेंगे वो है लेटेस्ट टीम मेंबर। जितने भी हमसे सदस्य जुड़ रहे हैं, सदस्य जुड़ने के लिए हमने यहाँ डायरेक्ट ऑप्शन दिया हुआ है कि कोई भी मेंबर अगर हमारे साथ बनना चाहता है, जुड़ना चाहता है, तो वो मेंबर रजिस्ट्रेशन पर जाएं और मेंबर रजिस्ट्रेशन में जाकर वो अपना बेसिक डिटेल फॉर्म फिल करें, जैसे name, gender, date of birth, plus आपका कहाँ से आप हैं, किस स्टेट से हैं, ये एंटर करते ही इसमें से सिलेक्ट सिटी किया, mobile number, email ID, address, उनका फोटो प्लस एक आधार कार्ड का फोटो। आधार कार्ड से यूजर को हमें वेरीफाई करना है। जैसे ही किसी यूजर ने वेरीफाई करने से पहले अपना एंटर कर दिया पूरा डेटा, अब हमारा काम होगा, जैसे ही किसी यूजर ने अपनी पूरी एंट्री फिल कर दी तो एंट्री हमारे पास आने के बाद अब हमारा काम है उनको वेरीफाई करना। वेरीफाई करने के लिए हमारे पास एडमिन पैनल होगा। एडमिन पैनल केवल ओनर के पास रहेगा और ओनर के पास ये जो भी एंट्री यहाँ से हुई है वो सारी समय समय पर ओनर को मिलती रहेंगी। अब एडमिन पैनल को अभी हम थोड़े समय बाद समझेंगे, पहले हम बेसिक पॉइंट पर बात करते हैं। यहाँ हमने होम बटन पर क्लिक किया, जहाँ पर हमें दिखे जो भी हमारे लेटेस्ट प्रोग्राम्स हैं उनका डिटेल, प्लस जो हमारे लेटेस्ट मेंबर जुड़े हुए हैं उनका डिटेल। नीचे हमने कुछ बटन स्पेशली दे रखे हैं, सदस्य बने। सदस्य बने मतलब वही नए मेंबर्स की ज्वाइनिंग। आने वाले प्रोग्राम्स, बहुत ध्यान से समझिए, आने वाले प्रोग्राम्स में हम लगभग वो पॉइंट्स देंगे जैसे कोई भी हमने इवेंट्स का यहाँ फोटो लगाया और उस पर्टिकुलर इवेंट को कहाँ पर ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है, किस डेट को ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है, उसकी डिटेल, और कोई भी आम यूजर यहाँ पर अपनी सीट बुक कर सकते हैं।
यानी कि प्रोग्राम हो रहा है और आप उस प्रोग्राम में आना चाहते हैं तो आप अपना रजिस्ट्रेशन यहाँ से ऑनलाइन कर सकते हैं। इससे एडमिन पैनल पर हमें ये जानकारी मिल जाएगी कि इस पर्टिकुलर प्रोग्राम में कितने लोग आने वाले हैं। अब देखिए, जैसे कोई प्रोग्राम हो रहा है तो हमने यहाँ पर उसकी डिटेल डाल दी, फोटो लगाया और उसका डिटेल डाला, किस जगह पर हो रहा है, कब होगा। साथ ही साथ अब चूंकि जो प्रोग्राम है उसमें हमने एक ऑप्शन दिया क्राउड फंडिंग। Crowd Funding का मतलब समझिए दोस्तों, जो हम इवेंट कर रहे हैं, लेटेस्ट प्रोग्राम में हमने एक नया Feature ये जोड़ा है कि अगर इस प्रोग्राम से संबंधित, मान लीजिए इस प्रोग्राम में हम किसी व्यक्ति को या किसी संस्थान में हम कोई चीज़ डोनेट कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल हम स्कूल्स में बुक्स डोनेट कर रहे हैं। अब कोई यूजर, कोई व्यक्ति अब मैं ऑनलाइन पेमेंट भी डोनेट कर सकते हैं डायरेक्टली उसी पर्टिकुलर इवेंट के नाम से। तो यहाँ पर हम इसमें Payment Gateway जोड़ते हैं जिससे कोई भी डोनेशन डायरेक्ट हो सके। प्लस अगर कोई व्यक्ति पर्टिकुलर आइटम डोनेट करना चाहता है, जैसे हम बुक्स डोनेट करना चाह रहे हैं और बुक्स के लिए वो व्यक्ति अपना सहयोग देना चाहते हैं 10 बुक देकर, तो भाई वो यहाँ पर अपनी 10 बुक्स वो देना चाहते हैं, इसको भी इसमें मेंशन कर सकते हैं। तो इससे भी हमें डिटेल मिलती जाएगी। और अगर कोई व्यक्ति 10 बुक हमें देना चाहता है तो हमारा व्यक्ति उनसे संपर्क करके वो बुक्स ले सकते हैं, कलेक्ट कर सकते हैं। अगला पॉइंट यहाँ पर हमने लिखा सहयोग राशि। सहयोग राशि सीधा सा है, अगर कोई संस्थान के कार्यक्रम, चूंकि अगर हम यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा कार्यक्रम दिखाएं और उनके फोटो भी दिखाएं तो एक सामने वाले यूजर के माइंड में एक चीज़ तो क्लियर समझ आती है कि हाँ प्रोग्राम्स हो रहे हैं। आज आपके पास सुविधा होती है फेसबुक के थ्रू, ट्विटर के थ्रू। अब फेसबुक में आज हमने पोस्ट डाली है तो वो आज तो यूजर को दिख रही है, लेकिन कल वो दिखना बंद हो जाएगी क्योंकि वो नीचे चली गई। अब डेली डेली फेसबुक को ऑपरेट करेंगे तो भी अगर आज जो हमने अपलोड किया वो दिखेगा, पुराना नहीं दिखेगा। वेबसाइट्स का फायदा यही होता है कि हमारे आज का प्रोग्राम यहाँ सबसे ऊपर दिखा, थोड़ा नीचे कल के दिखे, उससे नीचे उससे पुराने, उससे नीचे उससे पुराने, तो हमारे पास लगातार काम दिख रहा है व्यक्ति को। और संस्था कोई भी हो, सहयोग तभी मिलता है जब वहां पर काम हो रहा हो। अगले पॉइंट पर बात करते हैं, अगर किसी यूजर ने, मेंबर ने अपना रजिस्ट्रेशन किया है तो वो अपना कार्ड यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। कार्ड डाउनलोड करने के लिए उनको अपना यूजर आईडी और अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है। जैसे ही वो एंटर करेंगे यहाँ से वो अपना कार्ड डाउनलोड कर लेंगे। कार्ड के कुछ सैंपल आपको इसमें दिखा देंगे हम। साथ ही साथ जो एंट्री हमारे पास हुई है, अब आप जो एडमिन हैं, आपका काम है कि उस पर्टिकुलर एंट्री को आपको वेरीफाई करना है। तो यहाँ देखिए दोस्तों, ये एडमिन पैनल ओपन हुआ, जितने भी Verified मेंबर्स यहाँ हैं, यानी कि जो हम अभी हमारे मेन सदस्य बन चुके हैं वो ये हैं, इनको हम कभी भी एक्टिव या डीएक्टिव भी कर सकते हैं। हमें लग रहा है कि ये व्यक्ति हमारे संस्थान में अब जुड़ना नहीं चाहते तो हम इनको डीएक्टिव भी कर सकते हैं। साथ में जो लेटेस्ट एंट्री अभी आई है, जो फिल किया गया, वो आते हैं अनवेरीफाइड में। अनवेरीफाइड में ये एंट्री हमारे पास आ गई, हमें उसको वेरीफाई करना है। उन्होंने अपनी एंट्री फिल कर दी थी, अब हमें इसको वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने के समय इनकी वैलिडिटी कब से कब तक है इनके कार्ड की, वो हम डिसाइड करेंगे। तो इनका कार्ड आज से 2022 तक के लिए वैलिड है। ये ईयर तो आ गया, लेकिन हमने इसको कर दिया 2022। तो अब इनका कार्ड इस पर्टिकुलर डेट से इस पर्टिकुलर डेट तक के लिए वैलिड है। प्लस इनको क्या अथॉरिटी देनी है, अगर हम किसी मेंबर को कोई स्पेशल अथॉरिटी देना चाहते हैं तो हम उसको यहाँ पर मेंशन भी कर देंगे। ये अथॉरिटी उनको उनके ID card पर नजर आ जाएगी। जैसे ही हम इसको वेरीफाई कर देंगे तो ये our team में भी जुड़ जाएंगे, प्लस जो भी हमने एंट्री की है वो एंट्री यानी कि फ्रंट पर जो हमारा our team का ऑप्शन है उसमें भी नजर आएगी और यहाँ पर एंट्री भी आ जाएगी। यहाँ पर हमें थोड़ा इनने आधार कार्ड अपलोड नहीं किया था इसलिए अनसक्सेसफुल हुआ है। अगर कोई गलत इवेंट गलत एंट्री कर रहे हैं तो डेफिनेटली वो वेरीफाई नहीं होगा। अब यहाँ पर क्या हुआ, हमारे पास ID card generate करने का ऑप्शन आ गया, यानी कि User खुद से अपना ID card download कर सकते हैं। User खुद से जो प्रोग्राम हो रहे हैं उसको देख सकते हैं। यहाँ पर कमेंट करने के लिए ये एक चीज़ कंडीशन ये है कि कोई भी आम User अपना रजिस्ट्रेशन और लॉगिन भी इसमें कर सकता है, कोई भी आम User. तो आम User कमेंट भी तभी करेगा जब उसने लॉगिन वगैरह कर रखा हो। तो यहाँ पर जैसे हम ये लॉगिन दिखा रहे हैं, एक आम User जिसने अपना अकाउंट सबसे पहले साइन अप किया, उनने अपना लॉगिन किया और लॉगिन करने के बाद अब वो User यहाँ पर कमेंट भी कर सकते हैं किसी भी पॉइंट पर या किसी भी इवेंट पर। कमेंट करने के बाद अब उस User के पास ऑप्शंस हैं कि वो हमारे संस्था की फोटो गैलरी देख सकें, संस्था में किसी मेंबर्स को अगर वो कंप्लेन या सजेशन अपना दर्ज कराना चाहते हैं तो वो भी दर्ज करा सकते हैं संस्थान में। प्लस वो अगर किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को मैसेज भेजना चाहते हैं तो वो भी संभव है, कांटेक्ट करना चाहते हैं, यानी कि एक आम User को सबसे ज़्यादा बेहतर काम रहेगा कि हम उसको पहले इवेंट्स दिखा दें, प्लस वो इवेंट में अगर अपना कोई सहयोग देना चाहते हैं तो वो Crowd Funding में जाएंगे, प्लस User खुद से अपना लॉगिन रजिस्ट्रेशन करके, User ने अपना रजिस्ट्रेशन करने के लिए सिंपल अपना mobile number, email ID, password, अपना नेम प्लस एक फ़ोटो एंटर करना है। और जैसे ही वो साइन अप करते हैं वो उसके बाद किसी भी इवेंट पर अपना कमेंट वगैरह भी कर सकते हैं या अपना कोई भी सुझाव देना चाहते हैं तो भेज सकते हैं। अब बात करते हैं हम इंटरनल यानी कि एडमिन पैनल की। अब एडमिन पैनल का कॉन्सेप्ट दोस्तों यहाँ पर ये आता है कि जैसे कोई भी संस्थान में काम हुआ है तो 100% ये आप समझते हैं कि उसका जो वेरिफिकेशन होना चाहिए वो तो एक हमारे मेन Management टीम ही करेगी या हमारा जो टेक्निकल व्यक्ति है वो, तो उनको हम इसमें अकाउंट में एक एडमिन की तरह दिखा देंगे। अब कितने मेंबर हैं, कितने अनवेरीफाइड हैं तो हम उनको डिलीट भी कर सकते हैं अगर उनने सही एंट्री नहीं की है। कितनी हमने इवेंट अपलोड की है, इवेंट के लिए हमारे पास कितनी बुकिंग आई है, कौन किसने हमें लास्ट डोनेशन किया है, हमारी Management टीम कितनी है, ये सारा एडिटिंग का काम यहाँ से होगा। हमें अपने सारे रजिस्टर्ड यूजर देखने हैं यानी कि Verified मेंबर, तो हम यहाँ क्लिक करेंगे, इनको एक्टिव डीएक्टिव किया जा सकता है। अगर हमें देखना है इसमें कि हमारे पास कितनी सीट बुक हुई है तो हम मेन एडमिन पैनल से भी जा सकते हैं, यहाँ से भी देख सकते हैं। कोई न्यू इवेंट यानी कि हम ये दिखाना चाहते हैं कि कितने प्रोग्राम हमारे यहाँ हुए हैं तो वो ये सभी है। अगर हमें कोई नई इवेंट बनानी है तो हम यहाँ से न्यू इवेंट पर क्लिक करते हैं और न्यू इवेंट का मतलब हुआ कि भाई जो भी काम हमारे यहाँ होने जा रहा है उसका डिटेल हमने यहाँ पे अपलोड कर दिया। इवेंट का फोटो डाला, डिटेल डाला, कहाँ पर होगा, क्या इवेंट की डेट रहेगी, उसका बेसिक टाइटल। तो जैसे ही एंटर करेंगे वो फ्रंट पेज पर दिखना शुरू हो जाएगा। इसी तरह से अगर हमें कोई पोस्ट दिखाना है, हमारे पास पार्टिसिपेट के लिए कितने लोग आने वाले हैं, हमारी Management टीम। अब Management टीम में अभी हमने अपने 3 सदस्यों को दिखाया है, इसको हम एडिट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, नए मेंबर और बना सकते हैं। अब जो भी व्यक्ति हमारे Management टीम है ये तो लगभग एक ही बार मैनेज होता है। प्लस इसमें अबाउट अस का डेटा कि भाई हमारी संस्थान कब से काम कर रही है, क्या है, ये सारी डिटेल। प्लस हमारे पास अगर कोई कंप्लेन सुझाव आए हैं तो वो देख सकते हैं। किस किस यूजर ने हमारे इवेंट में पार्टिसिपेट किया है या डोनेट किया है, भाई ये पर्टिकुलर इवेंट के लिए किसी व्यक्ति ने कोई एंट्री भेजी है तो वो यहाँ पर हमें दिख जाएगी। इसी तरह से एडमिन पैनल से आप ये सारा मैनेज करेंगे। और अगर एक इम्पोर्टेंट पॉइंट आपको यहाँ समझना है, प्रिंट Certificate. अगर हम अपने किसी मेंबर को एक Certificate देना चाहते हैं कि उन्होंने इस प्रोग्राम में अपना सहयोग दिया था, हम उनके लिए कोई एक पर्टिकुलर Certificate यानी कि Certificate जो हमने पहले से प्रिंट करा रखा है उसकी सॉफ्ट कॉपी को हम बैकग्राउंड में लगाएंगे। यहाँ पर हमें नाम एंटर करना है और डेट एंटर करना है। Certificate पर पर्टिकुलर जगह अपने आप ये आ जाएगा। ये Certificate हमने पहले से बना के रखा हुआ है, उसकी इमेज हमें एक बार सेट करनी है और बाय डिफॉल्ट बस हमें नाम लिखना है और पर्टिकुलर किस प्रोग्राम को किस डेट पर किया गया। तो जैसे ही हम डेट इवेंट नेम, Certificate number अगर हम लिखेंगे तो वो भी पहुंचेगा। अगर हमें User का फोटो भी दिखाना है तो हम वो भी दिखा सकते हैं। इसके लिए Certificate का डिज़ाइन उस टाइप से हो कि उसमें फोटो के लिए स्पेस है, तो जैसे ही स्पेस आप लगाओगे तो बाय डिफ़ॉल्ट फोटो भी उस जगह पर सेट हो जाएगा। तो दोस्तों फाइनल बात करते हैं कि अगर आप अपनी संस्थान को प्रमोट करना चाहते हैं, आपको लगता है कि आपके लगातार काम आप कर रहे हैं और लोगों तक प्रॉपर नहीं दिखा पा रहे हैं, तो ये एक बेहतर प्लेटफॉर्म है। इस तरह का अगर आप सिस्टम बनाते हैं तो एक बार शॉर्ट में आप समझ लीजिए, इससे आपके पास नए सदस्य जुड़ेंगे, सदस्य खुद से अपना ID card download करेंगे, आने वाले प्रोग्राम्स को हम लगातार अपडेट कर सकते हैं, जो भी प्रोग्राम हम कर रहे हैं उस पर एक आम User अपना कमेंट कर सकते हैं, उस इवेंट के लिए अगर कोई सहयोग राशि देना चाहते हैं तो वो भी इसमें संभव है, उसके लिए ऑनलाइन Payment Gateway कनेक्ट होते हैं। कोई व्यक्ति अगर फाइनेंशियल ना सही तो अपना प्रेजेंट होना चाहते हैं कि भाई हम उपस्थित होकर आपको सहयोग करेंगे, तो वो भी हमारे लिए एक ज़रूरी है। साथ में साथ जो भी हमने काम किया हुआ है उसकी पूरी डिटेल यानी कि फोटो गैलरी, वो व्यक्ति हमसे संपर्क कर सकते हैं, हमारी टीम देख सकते हैं, हमारी Management टीम को देख सकते हैं कि हमारी टीम में कौन-कौन जो मेन पोस्ट पर हैं, कहाँ की संस्था है, क्या है, उसका पूरा अबाउट अस, ये सारा डिटेल आपके एक ही प्लेटफॉर्म पर बन सकता है। तो अगर आप इस तरह का अपना एक प्लेटफॉर्म बनाते हैं तो हम समझते हैं डेफिनेटली आप अपनी संस्था को एक नई दिशा दे पाएंगे और लगातार अपने सदस्यों से, नए User से आप जुड़ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट में आप लिख सकते हैं और हमें आप डायरेक्ट संपर्क भी कर सकते हैं।